हेलो एब्रीवन वेलकिन टू गेट नोटबुक और आज हमें आप पर जा रहे हैं डिस्कस करने सिस्टम सिक्यूरिटी के अंदर सिक्यूरिटी मैजर्स एंड प्रोटेक्शन ठीक है तो अगर हम यहां पर बात कर लेते हैं प्रिविएस लेसंस की तो इसकी मैंने आपको प्ल सब्सक्राइब करें और आपको कई सारे अपडेट्स भी मिलते रहें एंड वन मोर थेंग आप गेट नोटबुक के कम्यूनेटी को भी चेक करते रहा करें वहां पर भी कई सारी यूसफल इंफरमेशन अपके साथ शेर की जाती हैं अपको काफी हेल्प मिलेगी साथी अप फेस्बुक ग्रुप को भी जॉइन कर सकते हैं गेट CAC 2021 श्वेता कुमारी इजार फेस्बुक ग्रुप वहां पर भी बहुत सारे इंपोर्टन अपडेट्स शेर किये जाते हैं लेट्स केट स्टारेट विद टॉपिक्स अपड़ेशन अपड़ेशन अपर लेकर सिस्टम में किस तरीकी से इंट्रूडर अटैक करता है अनौथराइस डिवे में अब लेट्स नाव हमें क्या मेजर्स लेने चाहिए ताकि वह अटाक्स ना आपाएँ उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे तो वाट आदर सिक्यूरिटी मेजर्स टेकर सबसे पहले अगर हम देखें सिस्टम को प्रोटेक्ट करने के लिए सिक्यूरिटी मेजर्स किस-किस लेवल में हम ले सकते हैं और कौन-कौन सी सिक्यूरिटी मेजर्स हम किस लेवल के तौर पे कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर सबसे पहला है फिजिकल लेवल हम फिजिकल लेवल में भी मेजर्स ले सकते हैं हुमन मेजर्स ले सकते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम मेजर्स ले सकते हैं and networking systems measures ले सकते हैं कि ये चारो terms में system को हान ही पहुचाई जाती है in terms of security फिजिकल की बात कर लेते हैं सबसे पहले तो physical measure अगर लेंगे उसके लिए क्या चीज़ हो सकते हैं the sites containing computer system must be physically secured against armed and malicious intruders तो हमें यहाँ पर physically secured अगर मुझे system को बनाना है hardware के terms में बात करें हमने previous videos में पढ़ा था कि जो system है उसके resources को lock कर दिया जाता है ताकि जो भी important काम है वो रुक जाए अगें यह आपके security को हानी पहुचा रहा है है ना क्योंकि आपके security की भी कुछ requirements होती है जिसको fulfill करना है system के अंदर वो resources करती है अगर वो lockdown नहीं होती तो वो physical resources को भी हमें armed करना है किसकी खिलाफ malicious intruders की खिलाफ तो work stations must be carefully protected जो जितने भी work stations मतलब एक server से जितने भी clients जुड़े हुए है जितने भी systems जुड़े हुए है each and every system को हमें physically armed करना है right secondly human human majors क्या क्या हो सकते है only appropriate users must have the authorization to assess the system देखो intruder जो होते है actually human ही होते है ठीक है like malo system के अंदर human तो खुद नहीं जा सकता है ना तो वो किसकी help लेता है programs की help लेता है software की help लेता है right so in that way यहां पर हमें जो human है वो खुद की जब authorization पाएगा तभी तो वो अपने programs जो भी वो malicious programs है intruder है उनको उसके अंदर entry दे पाएगा तो आप system के अंदर authorized users को ही assist करने दे जो कि अप्रोप्रियेट है अब यहां पर जो users है वो क्या क्या कर सकते है fishing and dumpster diving यह दो चीज़े human जो unauthorized intruders you can say वो यह दोनों चीज़ों को जरूर उप्योग करते हैं किसी भी system की security को destroy करने के लिए अब यह दोनों चीज़े क्या होती है उसको एक बढ़ देख लो fishing यह आपने बहुत सुना होगा ठीक है तो fishing जो है it is an collect एक तरीक से collect के करता confidential information जैसे मैं आपको previous video में भी बताया था कि आपकी login ID है ठीक है अब login करते register करते जो भी information है वो आपने अपनी डाल दी mobile अब कोई मुश्किल काम नहीं होगी है तो यह information जो confidential information जिससे आपको हानी पहुचाई जा सकती है तो वो fishing के द्वार किलेक्ट की जाते हैं now next dumpster diving क्या होता है so collecting basic information ठीक है confidential information collect करना fishing but the basic information को जब collect करने की बात की जा रही है so as to gain unauthorized access ठीक है basic information से कोई user आपके profile में access कर सकता है like facebook में भी हम basic information नहीं share करते हैं right तो उसके जरिये भी आपकी profile में कहीं नहीं कहीं को access कर पारा that is dumpster diving then third security measures जो है वो operating system के terms में बात करेंगे the system must protect itself from accidental and purposeful security breaches operating system क्या है तो हमने पढ़ा हुआ है कि एक system के अंदर software and hardware दोनों चीजे होते है how they interact how a user end user we can say I make client to make end user how I interact with the system it is only done by operating system without operating system we can't interact with any system right तो एक तरीके से जो भी cooperation कह सकते हैं coordination ठीक है एक तरीके से communication इंटर एक तरीके से इंटर डिपेंडबिलिटी बन जाते हैं कहीं ना कहीं operating system एक system का तो operating system को हानी पहुँचा करके उसके security को भी break करके system के security को हानी पहुचा जा सकते हैं तो operating system में किसी भी तरीके के accidental and purposeful जो security breaches है वो ना हो उससे protect करना important है networking system की बात करें तो almost all of the information is shared between different systems via network आज कल तो सबसे important हो गया network अगर दो मिनट के लिए net बंद हो जाता है तो ऐसा लगता है कि कहीं न कहीं सांस रुख गया है काम रुख गया है तो system जो है कहीं न कहीं network पर पूरी तरीके से dependent हो चुकी है जुड़ चुकी है एक system जैसे networking से जुड़ता है उसकी information भी network के अंदर आने लगती है एक system दूसरे system से अपना जो information है वो शेर करते रहता है वाय यूजिंग नेट वर तो intercepting these data could be just as harmful as breaking into a computer वो data एक जग से दूसरी जग जा रहा है लाइक मालो एक system secured है but another system ठीक है जिस पर हम data भेज रहे वाया network वहां पर कुछ न कुछ लाइक मालो को intruder है unauthorized assess है तो network के जरे वो दूसरे system वो भी assist कर सकता है रहे वह harmful हो सकता है and henceforth network should be properly secured against such attacks अगर हम उस network को ही secure कर ले तो दोनों की दोनों system भी secure हो जाएंगे now next topic is your protection and system security अगर हम system security के term से बात करें तो protection क्या protection is nothing but बचाओ right मतलब कोई problem हो उससे पहले protect कर लेना so security refers to providing a protection system to computer system resources ठीक है security क्या कहती है अगर in terms of system की बात कर लें security मतलब कि एक computer system के अंदर एक protection system होना चाहिए ठीक है अदब computer के काम भी चल रहा है बट साथी साथ protect भी हो रहा है वो उसकी resources protect हो रहे हैं कौन का से resources जहां पर आपको लगता है कि security breaches हो सकते हैं CPU memory disk software programs and जो भी data और information हम store करते हैं computer system के अंदर वो सारी चीज़े उनको secure रखने के लिए protection system जो है वह एक system के अंदर होना ही चाहिए if a computer program is run by an unauthorized user अब एक computer को तो पदा नहीं है कि वो user में लिए authorized के unauthorized है उसको तो बस जो भी instruction मिलता है वो उसको follow करता है है ना तो अगर कोई unauthorized user system program को run कर रहा है then he or she may cause severe damage to computer data store in it है ना वही तो intruder होगा तो यहां पर इसी तरीके से आपका protection होता है कि protection इन सभी data को control करता है protection प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है ताकि कोई unauthorized user जो है वो computer program को use कर उससे पहले system जो है वो समझ जाए कि कौन में लिस सही है और कर अब यहां पर हम over हो करता हैं वो जो हैं